Dear learners, welcome to our channel. हमने अपनी पिछली वीडियो में सीखा था कि पाइथन को कैसे इंट्रोड्यूस किया था हमने और पाइथन को हम अपने सिस्टम में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। आज हम दो और टॉपिक आगे बढ़ते हुए सीखेंगे कि पाइथन में Comments और Variables क्या होते हैं। सबसे पहले हम Comments की बात करते हैं। Comments जो होते हैं वो हैश के साथ स्टार्ट होते हैं और इनका पर्पस होता है इन कोड डॉक्यूमेंटेशन। मतलब कोड में अगर मुझे कुछ एक्स्ट्रा बात लिखनी है अपनी तरफ से आपको समझाने के लिए, तो वो बात मैं हैश लगाकर लिख सकता हूँ। वो बात जो मैं हैश लगाकर लिखूंगा, कोड जो है पाइथन जो है उसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा। पाइथन में दो तरीके के Comments होते हैं, एक होता है सिंगल लाइन कमेंट, एक होता है मल्टीपल लाइन कमेंट। तो दोनों को देखते हैं प्रैक्टिकली, फिर समझते हैं, तब आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम सिंगल लाइन Comments की बात करते हैं। जैसे मैंने हैश लगा के एक लाइन में लिख दिया this is a comment, फिर मैं प्रिंट करा देता हूँ हेलो। तो मेरा जो आउटपुट आएगा वो सिर्फ हेलो आएगा। जो मैंने लाइन लिखी है this is a comment, उसको जो है पाइथन एग्जीक्यूट नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि मैंने उसके आगे हैश लगा दिया है। उसके बाद हम देखते हैं मल्टी लाइन Comments. अगर मुझे एक से ज़्यादा लाइन में Comments लिखने हैं तब भी उसके लिए कोई प्रोसीजर दूसरा नहीं है पाइथन में। जितने भी लाइन आपको लिखने हैं सबके आगे आप हैश लगा दीजिए। जैसे मैंने लिखा है this is a comment written in multiple lines, print Salman. तो जो आउटपुट आएगा वो सिर्फ सलमान आएगा। ऊपर मैंने हैश के साथ जो भी लिखा है उसको जो है पाइथन एग्जीक्यूट नहीं करेगा। इसके अलावा एक और तरीका है, जो ट्रिपल क्वोट होता है उसके अंदर भी आप मल्टीपल लाइन Comments लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिखा है ट्रिपल लाइन में, फिर प्रिंट सलमान कराया है तो आउटपुट सलमान ही आएगा। अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं कि पाइथन में Variables क्या होते हैं। Variables कंटेनर्स होते हैं डेटा वैल्यूज को स्टोर करने के लिए पाइथन में। इनकी कुछ खासियत होती है, उनको देखते हैं कि variable name can be short name और मोर डिस्क्रिप्टिव। वेरिएबल का नाम बहुत छोटा भी हो सकता है जैसे एक्स या वाई, या फिर मोर डिस्क्रिप्टिव भी हो सकता है जैसे स्टूडेंट, कार, न्यू वेरिएबल। आप दुनिया भर का कोई भी नाम उठाकर वेरिएबल का नाम रख सकते हो, कैट, डॉग, कुछ भी रख सकते हो जो भी आपके दिमाग में आए। तो वेरिएबल का नाम छोटा भी हो सकता है, बिल्कुल एक वर्ड का, एक लेटर का जैसे एक्स या वाई, या फिर ग्रुप ऑफ लेटर्स भी हो सकता है, थोड़ा बड़ा भी हो सकता है। दूसरी बात, string values are declared with single और डबल कोट्स। जो स्ट्रिंग वैल्यूज होती है, स्ट्रिंग आपको आगे पता चलेगा क्या होता है, उसको हम सिंगल या डबल कोट्स में लिख सकते हैं और दोनों जो है सेम होती है। सिंगल और डबल कोट में लिखी हुई वैल्यू दोनों सेम होती हैं, उन दोनों में कोई भी फर्क नहीं होता है। तीसरी बात, पाइथन में Variables को लिखने के लिए कुछ रूल्स होते हैं।
उन रूल्स को हमें फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। जैसे पहला रूल है कि it must start with a letter और अंडरस्कोर। अगर हम कोई वेरिएबल लिख रहे हैं, जैसे मैंने लिखा सलमान इक्वल टू बॉय, तो जो सलमान है वो एक लेटर से स्टार्ट होना चाहिए क्योंकि ये वेरिएबल का नाम है, या फिर ये एक अंडरस्कोर के साथ स्टार्ट होना चाहिए, जैसे कि मैंने दूसरा लिखा है underscore Salman equal to boy. तो ये पहला रूल था पाइथन का। दूसरा रूल ये है it can not start with a number, number के साथ स्टार्ट नहीं कर सकते। जैसे मैंने लिखा है one Salman equal to boy, तो ये आपको एरर दे देगा। हम वेरिएबल का नाम नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते। तीसरी बात, ये केस सेंसिटिव होते हैं। जैसे मैंने तीन तरीके से एज लिखा है अपर लोअर केस में, ये तीनों डिफरेंट केस हैं, बिल्कुल डिफरेंट केस हैं, क्योंकि वेरिएबल्स जो होते हैं पाइथन में केस सेंसिटिव होते हैं। अगली बात, जो मल्टी वर्ड्स वेरिएबल नेम्स होते हैं उनको हम कैसे लिखते हैं। इसमें तीन टाइप के मल्टी वर्ड्स वेरिएबल नेम्स होते हैं। पहला होता है कैमल केस। कैमल केस में क्या होता है, जैसे मैं तीन वर्ड का वेरिएबल नेम लिख रहा हूँ, न्यू वेरिएबल नेम, तो इसमें जो पहला वर्ड होगा न्यू, उसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो स्मॉल होगा, बाकी दो का कैपिटल होगा। इसको हम कैमल केस कहते हैं। अगला है पास्कल केस। पास्कल केस में क्या होता है कि तीनों वर्ड्स के जो फर्स्ट लेटर होते हैं वो जो है कैपिटल होते हैं, अपर केस में होते हैं। जैसे new variable name equal to Salman लिखा है, इसके जो पहले तीन वर्ड्स हैं वो कैपिटल हैं। लास्ट है हमारा स्नेक केस। स्नेक केस में क्या होता है कि तीनों वर्ड्स के बीच में अंडरस्कोर होगा, new underscore variable underscore name equal to Salman. तो ये तीन तरीके के वेरिएबल नेम्स थे जो मल्टी वर्ड से कंस्ट्रक्ट होते थे। अब अगला टॉपिक हम देखते हैं कि many values to multiple variables, कि अगर हम बहुत ज़्यादा वेरिएबल भी ले सकते हैं, एक साथ भी कई सारे वेरिएबल ले सकते हैं। जैसे मैंने लिया A comma B comma C और तीनों को मैंने वैल्यू दे दी सलमान, जॉन, सैम। अब मैं जब प्रिंट ए करूंगा तो सलमान आएगा, प्रिंट बी करूंगा तो जॉन आएगा, प्रिंट सी करूंगा तो सैम आएगा। इसका मतलब हम सिर्फ एक वेरिएबल नहीं ले सकते एक लाइन में, हम तीन वेरिएबल, चार वेरिएबल कितने भी ले सकते हैं, लेकिन दोनों तरफ की वैल्यूज इक्वल होना चाहिए। अगर हम चार वेरिएबल ले रहे हैं तो चार वैल्यूज होना चाहिए, पांच वेरिएबल ले रहे हैं तो पांच वैल्यूज होना चाहिए। दोनों तरफ की इक्वालिटी को मेंटेन हमें रखना है। अगला टॉपिक जो है वो हम देखते हैं कि one value to multiple variables. अगर हमने कई सारे वेरिएबल लिए हैं उनको हम सिर्फ एक ही वैल्यू भी दे सकते हैं। जैसे मैंने लिया a equal to B equal to C, मैंने तीन वेरिएबल लिए A B C, A equal to B equal to C equal to Salman, तीनों को एक ही वैल्यू दे दी सलमान। अब जब मैं प्रिंट ए करूंगा, प्रिंट बी करूंगा, प्रिंट सी करूंगा तो तीनों में सलमान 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 आएगा। इसका मतलब ये मुझे तीन जगह लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे तीनों को एक ही वैल्यू देनी है तो मैं एक ही लाइन में तीनों वेरिएबल्स को लिख सकता हूँ।
नेक्स्ट टॉपिक है अनपैक अ कलेक्शन। किसी कलेक्शन को कैसे अनपैक कर सकते हैं हम वेरिएबल्स की मदद के। जैसे एक, एक लिस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है कि vegetables equal to tomato, potato, bean, तीन वेजिटेबल्स का नाम लिखा। मैंने क्या करा, सीधे तीन वेरिएबल्स ले लिए a comma b comma c equal to vegetables, उसकी वैल्यू जो है वेजिटेबल्स असाइन कर दी। अब मुझे जो है टमाटर को अलग प्रिंट करना है तो मैं क्या करूँगा, प्रिंट ए तो टोमेटो आ जाएगा, प्रिंट बी करूँगा तो पोटैटो आएगा, प्रिंट सी करूँगा तो बीन आएगा। वैसे मैं वेजिटेबल्स को प्रिंट करता तो मेरे तीनों प्रिंट हो जाते, लेकिन इस तरीके से जो है हम अलग-अलग तीनों को प्रिंट कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की हम तरफ बढ़ते हैं कि आउटपुट वेरिएबल क्या होता है। जैसे मैंने एक वेरिएबल लिया ए इक्वल टू गुड, फिर मैं प्रिंट करता हूँ पाइथन इज प्लस ए, तो मेरा जो आउटपुट वेरिएबल आएगा वो आएगा पाइथन इज गुड. इसका मतलब मैं वेरिएबल को एज अ आउटपुट भी यूज कर सकता हूँ। फिर अगला टॉपिक है add variable to a variable. एक वेरिएबल में दूसरा वेरिएबल कैसे ऐड करें। जैसे मैंने एक वेरिएबल लिया सलमान इज, दूसरा वेरिएबल बी लिया बॉय, तीसरा वेरिएबल मैंने लिख दिया C equal to A B. फिर मैं प्रिंट सी करूंगा तो दोनों को ए प्लस बी को ऐड करके आ जाएगा Salman is boy. Next topic है हमारा add string to a number. क्या हम एक स्ट्रिंग को एक नंबर से ऐड कर सकते हैं? जैसे मैंने एक स्ट्रिंग लिया a equal to Salman, b equal to five, एक नंबर ले लिया। जब मैं प्रिंट ए प्लस बी करूंगा तो ये जो है मुझे एरर दे देगा। इसका मतलब ये कि हम एक स्ट्रिंग को एक नंबर के साथ ऐड नहीं कर सकते हैं। ये जो है पाइथन का एक फीचर होता है, हम स्ट्रिंग के साथ नंबर को ऐड नहीं कर सकते हैं। अब हम अगला टॉपिक देखते हैं कि ग्लोबल वेरिएबल क्या होता है। ग्लोबल वेरिएबल वो वेरिएबल होता है जो किसी फंक्शन के बाहर क्रिएट किया जाता है। हम जो है ग्लोबल वेरिएबल को किसी फंक्शन के अंदर भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि पहला जो टॉपिक है global variable outside the function. Function के बाहर हम ग्लोबल वेरिएबल को कैसे जो है क्रिएट करें। तो मैंने एक वेरिएबल ले लिया ए इक्वल टू सलमान और नीचे मैंने लिखा है D E F. D E F होता है वो फंक्शन को डिफाइन करने के लिए यूज होता है और फंक्शन का मैंने नाम लिखा है new function, print boy name is plus a. तो जब मैं न्यू फंक्शन को प्रिंट करूंगा तो बॉय नेम is Salman आ जाएगा। यहाँ पे जो ए इक्वल टू सलमान है ना वो ग्लोबल वेरिएबल है। आप देखिए वो जो फंक्शन के ऊपर लिखा है मैंने, मतलब फंक्शन के बाहर है। तो जब भी फंक्शन से बाहर हम यूज करेंगे तो वो उसमें इंक्लूड हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो ये कि हम ग्लोबल वेरिएबल को फंक्शन के अंदर कैसे यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने एक आउटसाइड वेरिएबल लिया इक्वल टू सलमान, फिर मैंने एक फंक्शन डिफाइन किया न्यू फंक्शन, फिर मैंने उसके अंदर एक ग्लोबल वेरिएबल डिफाइन किया ए इक्वल टू शादमा। अब जो होता है, जो हमने आउटसाइड वेरिएबल लिया था इनसाइड में भी हम वही असाइन करेंगे। जैसे मैंने ए ऊपर लिया था तो ए ही अंदर लूंगा। जब मैं प्रिंट करूंगा person name is plus a, जब मैं न्यू फंक्शन को प्रिंट करूंगा तो मेरा जो आउटपुट आएगा वो पर्सन नेम is Shadma आएगा, मतलब अंदर वाला आएगा। जो मैंने बाहर किया था उसको वो क्या कर देगा, ओवरराइट कर देगा।
अगला टॉपिक है हमारा ग्लोबल कीवर्ड। ग्लोबल कीवर्ड क्या होता है? जैसे मैं ग्लोबल लिख दूं प्रोग्राम के अंदर तो वो ग्लोबल कीवर्ड होता है। मैंने एक आउटसाइड वेरिएबल लिया ए इक्वल टू सलमान, फिर मैंने एक फंक्शन को डिफाइन किया न्यू फंक्शन, उसके अंदर मैंने ग्लोबल कीवर्ड को यूज किया, फिर मैंने लिखा ए। इसका मतलब मैं एक ग्लोबल वेरिएबल यूज करने जा रहा हूँ। जब भी हम किसी फंक्शन के अंदर एक ग्लोबल वेरिएबल इंक्लूड करते हैं तो वहां पर हम ग्लोबल कीवर्ड्स को लिख सकते हैं। ग्लोबल ए लिखने के बाद मैंने एक ग्लोबल वेरिएबल लिया ए इक्वल टू शादमा, उसके बाद मैंने न्यू फंक्शन को जो है असाइन कर दिया, फिर मैं प्रिंट करूंगा person name is plus A. अब इसके पास दो ए हैं, लेकिन ये अंदर वाले ग्लोबल वेरिएबल वाले को प्रिंट करेगा, मतलब आउटपुट जो आएगा वो आएगा पर्सन नेम is Shadma.